मित्रों नमस्कार विकलांग साथी चष्ट की तरप से आपका हार्दी का भिनन्दन वन्दन मित्रों आज का वीडियो कुछ सूचनाओं के लिए है हम आठ तारिक को महिला दिवस पे बहुत बिस्तरित कारिक्रम प्रस्तुत करने वाले हैं उसके विडियोज कई पार्ट में आएंगे एक पार्ट में हम सामुहिक डिस्कसन करते भी एक पार्ट में प्रग्याचक्ष लड़कियों को सिक्षा क्लास्ट्रूम में दिखाएंगे और उनसे कुछ गौरता भी की गई है और दिभिन स्रणी की दिव्यांग महिलाओं से साक्षातकार लिया गया है उसके भी वीडियोज हम महिला दिवस पे सुमवार को डालने के लिए करसंकल पहें अब मित्रों एक बात है कि हमारे चैनल का विस्तार आप लोगों के सहयोग से हो रहा है हमें कल इमेल यूट्यूब के तरब से मिला है जिस पे कहा गया है कि आपका कंटेंट आपकी परिपक्वता एंड प्रिजन्टेशन इंप्रूफ हुआ है एंड शब्सक्राइबर भी बढ़ रहे हैं लेकिन वाश्ट टाइम बहुत कम है वाश्ट टाइम बढ़ाने में क्या हम समझे कि आप लोग पूरी मदद करेंगे हमारे 800 से उपर सब्सक्राइबर है और अगर 800 से उपर सब्सक्राइबर रोज पूरा वीडियो देख लें तो हम वाज़ टाइम भी आसानी से पूरा कर सकते हैं आप ये पूर सकते हैं कितना आप क्यों परिशान है वाज़ टाइम सब्सक्राइबर्स को ले करके जी हां आपका प्रिश्ट बहुत ही उपीप्त है और इस प्रिश्ट में आपका परुकार भी दिखता है कि आप कंटेंट दीजिए वाज़ टाइम और इन सब चीजों के लिए सब्सक्राइबर बढ़े इसकी चिंता न करिए लेकिन क्यों चिंता कर रहे हैं बहुत सारी यूट्यूब विभिन स्ट्रेणियों के विभिन वर्गों के फिल्मों के और गानों के और खाना पकाने के तरह तरह के बहुत ग्रू कर रहे हैं इसलिए हमारे वी वीडियो बढ़ने चाहिए बस यही इसी आसा से आप लोगों के सामने ये बात निमिल्दित कर रहें और इसका कोई आसा नहीं आज सिर्फ इसलिए ये वीडियो हमने प्रस्तुत किया आपको बताने के लिए सुंबार का हमारी बहने दिभ्यांक बहने देखना मस्तिलन धन्यवाद नमस्कार माननी प्रधानमंत्री मोधी जी पूरी केबिनेट और समस्त अधिकारी आप सब को एक आम आदमी के नमस्कार आज मैं आपसे करोडों जनता की तरफ से कुछ रिक्वेस्ट करने जा रहा हूँ सिस्टम ने लोगों को कैच करने के सारे फंडे लगा लिए कुछ भी गड़बड करो पकड़ लेता है GST लेट हुआ तो फाइन TDS लेट हुआ तो फाइन Plastic यूस किया तो फाइन कोई form लेट से जमा किया तो फाइन सिगनल पार किया इतना फाइन ट्रैफिक रूल तोड़े इतना फाइन कभी कभी तो गाड़ी की कीमत से ज़्यादा फाइन मैं इस हेर डेविल डिजिजियन के लिए आपको बढ़ाई देता हूँ क्योंकि भारत की जनता इसके भी न सुधरती नहीं सिस्टम पबलिक को कैच करने के पूरी तरीके बना रहा है और वो सफल भी होता जा रहा है और पबलिक के रूप में आपके साथ लेकिन मैच में दोनों पक्षों को बैटिंग करने का मौका में जाज़ा हम चाहते हैं आप थोड़ी सी पावर आम जनता को भी दो अप राधियों को पकड़ने में दे रही हो तो पुलिस के फाइन लग सकते हैं और मोदी जी एक भी किस्सा नीरो मोदी और मेहुल चोक से या तेलगी जैसा हो जाए तो मोदी तेलगी इनको तो जम के फाइन लगे लेकिन जितने लोग उस सिस्टम में इन्वाइन थे अब उन सब को भी जम के फाइन लगे क्योंकि केक जब कटता है तो वो सब में बढ़ता है तो एक दो अधिकारियों को पकड़ने से कुछ नहीं होगा पूरे के पूरे सिस्टम पे कारवाई होने पाइजिते कि आपसे कुछ रिक्वेस्ट करने जा रहा हूं और विलीव मी यसे एक्दम पॉ situations myths है बिल्कुल भी आप इसको gouvernement मतले शिस्टम कहीं भी हिस्को नेगेटिव मतले चाहे system जीते चाहे जनता जीते इस match में जीतेगा तो भारत और आप और हम दोनों भारत को जितवाना चाहते है तो हमें कुछ power दे देजिए कि कोई भी काम करने की maximum समय सीमा क्या है ताकि लोग यह जो चक्कर लगाते रहते हैं चक्कर लगाते रहते हैं इस्कूल में result देने की maximum समय सीमा क्या है पुल बनने की maximum समय सीमा क्या है एक बार आप सारी department में समय सीमा करवा दीजिए ताकि जनता अलर्ट हो सके और जनता पूछ सके कि एक आम अब तक क्यो नहीं हो एक आप हमको email ID देजिए हम उस email ID में देश में होने वाले हर करप्शन और हर गलत बात की ख़बर देश सकें आप हमको एक टॉलफरी नमबर दे देशे ताकि देश के गाउं में रहने वाला आदमी भी फोन लगा के लंबी देर तक बात करके भी अपना किस्ता सुना सके भले वो आर्थिक रूप से कमजोर हो या मजबूर नहीं तो आप वो नायक पिक्टर में अनिल कपूर का जो हेलो सीन चलता था उस सीन को आप देख लिजी कि कोई एक हाट लाइन पर आप फोन लगा सके कि अथि जो कुछ भी नहीं जानता जो एडरेस लिख के पूरियर कैसे करूद दॉक्किमेंट कैसे करूद उससे घबराता है उसके लिए हर शेहर में पुब्लिक प्लेस पे एक बक्सा लगवा दीजिए जिसमें वो आके डाल सकें फिर मैं आपको नायत क्या निलकपूर की तरह ले जाता हूँ जो एक चौक पे बक्से को इनॉगरेट करता है और लोग उस बक्से को भर देते हैं आप में पावर हैं आप ये कर सकते हैं यदि हो सके तो एक छोटी सी लिबर्टी दे दिजे कि हम बिना अपना नाम पता और फोन नमबर डाले भी शिकायत कर सकते हैं चूकि वो डालने के बाद ये लोग बहुत तकलिफ खड़ी करते हैं ऐसा कहते हैं लोग तो बिना आइडेंटिटी के यदि आप हमको कहीं कंप्लेंड करने का मौका दे सकें तो हम और जादा खुल के करेंगे चलिए आप प्रियरिटाइस कर लिजें कि जो लोग नाम और आइडेंटिटी के साथ भेजेंगे उनका आवेदन पहले हंडल होगा और बाकी का आवेदन बाद में हंडल होगा लेकिन आप उनको इतनी सी पावर दे दीजे कि पूरे भारत के सो करोड से जादा लोगों को ये पता हो कि उनके साथ कुछ गलत होने पे एक्जेकली किस जगा सुनवाई होगी और किस जगा ठोस कारवाई होगी आप वहाँ पर कुछ इमानदार लोगों को बिठा दीजे जिनकी रग रग में नस नस में इमानदारी भरी हो और फिर देखिए मोधी जी इस मैच में क्या मजाता है एक मैच खिलते हैं दो-तीन साल का जिसमें जनता अपनी बॉलिंग करेगी और सिस्टम अपनी बॉलिंग करेंगा और कोई भी मैच जीते विश्वास किजिए भारत जीत जाएगा और वर्ल लीडर बन जाएगा मैं आपका दोस्त लेखक, मॉटिवेशनल स्पीकर, बिजनस कोच, डॉक्टर उज्वल पाटनी भारत के करोड़ो जनता की और से ये छोटी सी अपील लेके एक बार आप हमको भी एमपावर करती से